दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Health ID Card यानि कि आभा कार्ड कैसे बनाते हैं Complete Process बताने वाला हूँ आज के इस वीडियो में तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लेना है उसके बाद यहाँ पर टाइप करना है N-D-H-M टाइप करने के बाद सर्च कर देना है सर्च करने के बाद सबसे उपर वाले वेबसाइट पर किलिक कर लेना है किलिक करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा अगर आप डारेक्ट इसी पेज पर आना चाते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाक्स में लिंक दिया गया है उस पर किलिक करके आप डारेक्ट इसी पेज पर आ सकते हैं यहाँ पर आपको दो आप्सन देखने को मिलेगा पाला यूजिंग आधार दूसरा यूजिंग ड्राइविंग लैसेंस अगर आप आधार कार्ड से बनाना चाते हैं तो यूजिंग आधार पर किलिक करना है अगर आप ड्राइविंग लैसेंस से बनाना चाते हैं तो Using Driving License पर क्लिक करना है उसके बाद Next पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आधार नमबर फिल करना है उसके बाद I Agree पर क्लिक करना है उसके बाद I Am Not A Robot पर क्लिक करना है उसके बाद Next पर क्लिक करना है Next पर क्लिक करते ही आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर 6 डिजिट का OTP आएगा OTP को यहाँ पर फिल कर देना है OTP फिल करने के बाद Next पर क्लिक कर देना है क्लिक करते ही आपके आधार का पूरा डेटेल्स यहाँ पर आ जाएगा उसके बाद next पर क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर आप कोई भी mobile number फिल कर सकते हैं उसके बाद next पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर email id फिल करना है अगर आप email id फिल नहीं करना चाहते हैं तो skip for now पर क्लिक करना है यहाँ पर मैं अपना email ID फिल कर लेता हूँ email ID फिल करने के बाद get OTP पर क्लिक करना है क्लिक करते ही आपके email ID पर OTP आएगा उसे यहाँ पर फिल कर देना है उसके बाद continue पर क्लिक कर देना है क्लिक करते ही आवा नमबर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इसका स्क्रिन साट ले लेना है आभा नमबर मेसेज में भी आपको देखने को मिल जाएगा उसके बाद लिंक के आभा एड्रस पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है Do you have an existing आभा एड्रस अगर आपके पास आभा एड्रस है तो yes कीजिए अगर नहीं है तो no पर क्लिक कीजिए उसके बाद sign up for आभा एड्रस पर क्लिक कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपका profile details आ जाएगा उसके बाद यहाँ पर आभा एड्रस फिल करना है suggestion में भी आपको आभा एड्रस देखने को मिल जाएगा इसी को आप फिल कर सकते हैं उसके बाद create and link पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको congratulations का message देखने को मिल जाएगा उसके बाद go back your आभा नमबर account पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर दो आपसन देखने को मिलेगा पाला mobile दूसरा आभा नमबर अगर आप mobile नमबर से login करना चाहते हैं तो mobile पर क्लिक कीजिए अगर आप आभा नमबर से login करना चाहते हैं तो आभा नमबर पर क्लिक करिए तो मैं आभा नमबर पर क्लिक कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पर आभा नमबर फिल करना है उसके बाद यहाँ पर date of birth का केवल year फिल करना है उसके बाद I am not a robot पर क्लिक करना है उसके बाद continue पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको दो option देखने को मिलेगा पहला OTP on mobile number linked with आधार OTP on mobile number दूसरा linked with your आभा number अगर आधार कार्ड से जो mobile number link है उस पर OTP मगाना चाते हैं तो पहले वाले option पर क्लिक कर लेना है अगर आप आभा कार्ड से जो mobile number link है उस पर OTP मगाना चाते हैं तो दूसरे वाले option पर क्लिक कर लेना है उसके बाद continue पर क्लिक कर देना है उसके बाद यहाँ पर OTP फिल कर देना है उसके बाद continue पर क्लिक करना है किलिक करते ही आपका Health ID कार्ड यानि की आभा कार्ड आ जाएगा आभा कार्ड को डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड आभा नंबर कार्ड पर किलिक करना है उसके बाद डाउनलोड पर किलिक करना है आपका आभा कार्ड डाउनलोड हो जाएगा यहां से open करके आप देख सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से आप health ID card यानि की आभा card बना सकते हैं अपने phone से